Hey everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब ठीक होंगे और अपने घर पर सेफ होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपकी नाभि बाहर क्यों आती है। कभी-कभी उसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा पेन महसूस होता है तो आपको क्या करना चाहिए। साथ ही आपके मन में एक डाउट और रहता है, साथ ही नाभि को लेकर आपके मन में बहुत सारे और क्वेश्चन रहते हैं कि नाभि का लड़का लड़की से क्या कनेक्शन है। तो ये भी टॉपिक इस वीडियो में सारे आपके क्लियर होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास जो नोटिफिकेशन की बेल है उसे ज़रूर दबा लें, क्योंकि प्रेगनेंसी से रिलेटेड यहाँ पर मैं डेली वीडियो लाती रहती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपकी नाभि बाहर क्यों आती है। प्रेगनेंसी के दौरान नाभि का बाहर आने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण होता है कि जैसे जैसे आपका गर्भाशय बढ़ता है तो वैसे वैसे गर्भाशय बड़ा होने के साथ आपके पेट को बाहर की तरफ धकेलता है। अगर आपका पेट बाहर आता है तो फिर आपकी नाभि भी बाहर आती है। सेकंड इसका कारण होता है कि कभी-कभी नाभि हर्निया हो जाता है, क्योंकि नाभि के अंदर कई बार हमारे छेद होता है और इसकी वजह से फिर वो छेद बाहर आ जाता है, तो इसकी वजह से भी हमें नाभि में पेन होना शुरू हो जाता है। थर्ड इसका कारण होता है कि जैसे हमारी प्रेगनेंसी आगे बढ़ती है तो एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा बढ़ने लगती है। एमनियोटिक फ्लूइड क्या होता है? जिसके अंदर हमारा बच्चा रहता है, वो अगर ज़्यादा बढ़ता है तो फिर उसका पेट के ऊपर दबाव पड़ता है। इसके साथ ही आपकी नाभि बाहर आती है, साथ में गर्भ में बच्चा हलचल करता है, किक करता है, उसकी वजह से भी नाभि बाहर आती है। इसके साथ ही फ्रेंड, जब हमारी प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो उसके बाद हमारे अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंज होते हैं, मेंटली भी होते हैं, कुछ फिजिकली भी होते हैं, उसकी वजह से भी आपकी नाभि बाहर आती है और आपको पेन होना शुरू हो जाता है। अब बात करते हैं कुछ महिलाओं की प्रेगनेंसी के अंदर नाभि बाहर नहीं आती तो क्या ये कोई अबनॉर्मल वाली बात है, क्या इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है? तो फ्रेंड्स, अगर आपकी प्रेगनेंसी के अंदर नाभि बाहर आती है या नहीं आती तो इससे आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी का कोई भी कनेक्शन नहीं है। आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, नाभि बाहर आए या नहीं आए। कुछ महिलाओं की नाभि इसलिए बाहर नहीं आ पाती क्योंकि कुछ महिलाओं की नाभि बिल्कुल पहले से ही अंदर होती है और अगर उस पर कितना भी हम दबाव डालते तो हल्की सी ही बाहर आएगी, वो ज़्यादा बाहर नहीं आ पाती। तो इसका आपकी प्रेगनेंसी से कोई भी कनेक्शन नहीं होता। अब बात करते हैं कि आपको अपनी नाभि की केयर कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपको इचिंग होती है, खुजली होती है, रेडनेस हो चुकी है, तो आपको अपनी नाभि को अपने नाखूने से नहीं खुजाना है। उसके लिए आप अपना कोई भी टॉवल वगैरह ले सकते हैं, उससे आप उसको रब कर सकते हैं।
नेक्स्ट आपको ध्यान रखना चाहिए, आपको अपनी नाभि में डेली आपको बादाम ऑयल डाल सकते हैं, जिससे क्या होगा आपके फेस पर भी ग्लो आएगा, साथ ही आपकी नाभि भी साफ़ हो जाएगी। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना चाहिए, आपकी नाभि अंदर से कितनी भी काली हो, उसके अंदर कितना भी मैल कुछ भी हो, आपको उसे साफ़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्या होता है हमारी नाभि से ही गर्भनाल जुड़ी होती है और अगर आप अपनी नाभि के साथ छेड़छाड़ करते हैं तो फिर गर्भनाल को दिक्कत हो सकती है। क्योंकि गर्भनाल के जरिए ही बच्चे तक अच्छे से पोषण जाता है, फूड जाता है, ऑक्सीजन जाता है, और अगर आप इसके साथ छेड़छाड़ करते हैं तो फिर बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके साथ ही आपको ध्यान रखना चाहिए, आपको इतने टाइट कपड़े नहीं पहनने चाहिए जिसकी वजह से आपको आपकी नाभि पर घर्षण हो जाए। कुछ ऐसे कपड़े होते हैं वो जैसे आपके सिल्क वगैरह के कपड़े हो गए या आपकी जॉर्जेट वगैरह के कपड़े हो गए, आपको वो भी नहीं पहनने चाहिए क्योंकि उससे घर्षण ज़्यादा होता है। आपको प्रेगनेंसी में खुले और बिल्कुल कॉटन के कपड़े ही पहनने चाहिए। ये तो हो गई सावधानी कि आपको अपनी नाभि की कैसे सावधानी रखनी है, आपको उसका कैसे ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि इसका लड़का और लड़की से क्या कनेक्शन होता है। अब कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि अगर आपकी नाभि बाहर आती है तो इससे लड़का होता है, अगर अंदर रहती है तो ये लड़की होती है। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं होता, आपकी नाभि का बाहर आना बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है, जो कि मैंने इस वीडियो में बता दिया। इसका लड़का और लड़की से कोई भी कनेक्शन नहीं होता। आप अदर वीडियो देखकर ऐसी चीज़ों में विश्वास ना करें कि इससे लड़का हो गया लड़की होगा। आपकी जो भी प्रेगनेंसी उसे अपने नाइन्थ मंथ तक अच्छे से एंजॉय कीजिए, क्योंकि जो भी होगा आपका ही बेबी होगा। खुश रहिए, हेल्दी खाना खाइए, आपकी प्रेगनेंसी अच्छी रहेगी। तो I hope कि फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आती है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, और साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें मेरी नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक take care, bye bye friends.